काम करके मजदूर जो पाते हैं दाम, गौर से देखो तो इनमें सबसे सस्ता है इमाम। तो इमाम
कर्नाटका का एक मुअख़्ख़र वफ़द आज सेक्रेटरी साहब से मुलाकात करने के लिए, CEO साहब से मुलाकात करने के लिए WAKF BOARD पहुंचा और हमने एक मकतूब और एक गुजारिशनामा सेक्रेटरी साहब की खिदमत में पेश किया है, जिसमें हमारे तीन मुतालबात हैं। एक मुतालबा ये है कि मस्जिद के इमाम और मुअज़्ज़न को जो एज़ाज़िया मिलता है हुकूमत की जानिब से, चार हज़ार रुपया इमाम को और तीन हज़ार रुपया मुअज़्ज़न को एज़ाज़िया मिलता है, तो वो बढ़ा करके इमाम के लिए दस हज़ार रुपया कर दिया जाए और मुअज़्ज़न के लिए आठ हज़ार रुपया कर दिया जाए। और इसी तरह नायब इमाम की एक गुंजाइश पैदा की जाए और नायब इमाम जो मस्जिद में खिदमात अंजाम देता है उसके लिए भी एज़ाज़िया जारी किया जाए। और दूसरा मुतालबा हमारा ये था कि आइम्मा मसाजिद यानी इमाम और मुअज़्ज़न, नायब इमाम और ख़ादिम के लिए बाज़ाब्ता तौर पर माइनॉरिटी डिपार्टमेंट की जानिब से, हुकूमत की जानिब से एक हेल्थ कार्ड जारी किया जाए, जिसके ज़रिए इमाम और मुअज़्ज़न और ख़ादिम उनकी अपनी फैमिली के इलाज मुआलिजे में आसानी हो सके। चूँकि हम कोरोना वायरस के दौर से गुज़र रहे हैं और ये बड़ा आज़माइश का दौर है, आइम्मा मसाजिद और मुअज़्ज़न और मसाजिद के ख़ुद्दाम बड़े परेशान रहते हैं, उनके लिए हेल्थ कार्ड जारी किया जाए। फिर तीसरा हमारा मुतालबा बल्कि गुजारिश उनसे ये थी कि इमाम मस्जिद और मुअज़्ज़न को और ख़ादिम को बाज़ाब्ता तौर पर एक घर हुकूमत की जानिब से दिया जाए ताकि उनके रहने में आसानी हो। अल्हम्दुलिल्लाह इन तीनों बातों को ऑफिसर्स ने बड़ी ज़िम्मेदारी के साथ समाअत किया है और हमें उम्मीद दिलाई है कि मुस्बत तौर पर इन तीनों बातों को हुकूमत तक पहुंचा करके एक अच्छा और बेहतरीन इक़दाम करने का वादा किया है। उम्मीद है कि इस सिलसिले में हमें जल्द एक बड़ी कामयाबी मिलेगी, आइम्मा मसाजिद और मुअज़्ज़न हज़रात की खिदमत होगी इंशाअल्लाह।
आज हम लोग JAMAT-E-AHLE SUNNATH KARNATAKA के प्लेटफार्म से आ, सैयद तनवीर हाशमी साहब जो हमारे सदर मोहतरम हैं, इनकी क़यादत में उलमा और ज़िम्मेदारान और JAMAT-E-AHLE SUNNAT के स्टेट और बेंगलोर सिटी ब्रांच के ज़िम्मेदारों के साथ हमने WAKF BOARD में वक्फ़ अफसरान अफसरान से मुलाकात की। जैसा कि अभी हमारे सदर मोहतरम ने दोहराया कि इमाम जो सबसे अहम ज़िम्मेदारी अदा करता है वो माशरे में बहुत ही कमज़ोर है और गैर महफूज है। कुरान करीम में तो अल्लाह ताला फरमाता है यौम नदू कुल्ल उनासिम बे इमामहिम, क़यामत के दिन भी अल्लाह ताला की बारगाह में इमाम की क़यादत में लोग हाजिर होंगे। तो दुनिया में भी उसका मर्तबा अज़ीम है, अल्लाह ताला की बारगाह में भी उसका मर्तबा अज़ीम है और वो हमारी इबादतों का वकील है अल्लाह ताला की बारगाह में, मगर आज बड़ा गैर महफूज है। बहुत ही मामूली एजाज़िया और तनख्वाह के साथ वो चौबीस घंटे ड्यूटी अंजाम देता है। बरस के बारह महीने में कोई महीना उसके लिए छुट्टी का नहीं है, हफ्ते में एक दिन भी उसके लिए छुट्टी का दिन है, क्योंकि नमाज ना पोस्टपोन हो सकती है, ना कैंसिल हो सकती है, ना उसके लिए कोई हॉलीडे है। इतनी बड़ी जिम्मेदारी अदा करने वाला एक इमाम हमारे माशरे का, इतनी बड़ी कौम का इमाम इतना कमज़ोर है। इसलिए हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि इमाम महफूज हो, उसे अच्छी सैलरी, अच्छी तनख्वाह मिले, उसके लिए एक मकान रहे, उसका एक हेल्थ कार्ड रहे और वो बावक़ार डिग्नीफाइड माशरे में ज़िंदगी गुजार सके। काम तो इमाम को बहुत ही बावक़ार ज़िंदगी गुजारना चाहिए। JAMAT-E-AHLE SUNNATH के प्लेटफार्म से हम लोग लगातार कोशिश कर रहे हैं कि इमाम का मर्तबा बड़ा अजीम होता है, समाज में उसे इज़्ज़त मिले, रेस्पेक्टेबल लाइफ मिले और उसकी इज़्ज़त, उसका वक़ार बरकरार रहे और किसी भी एतबार से उसका हाथ समाज के सामने ना फैले, वो इस लायक बने, इस लायक ना बने।
ये काम हो जाएगा।
आज JAMAT-E-AHLE SUNNATH KARNATAKA के ज़िम्मेदारों के ज़िम्मेदारों ने WAKF BOARD के ज़िम्मेदारों से मुलाकात की और JAMAT-E-AHLE SUNNATH KARNATAKA की जो डेलीगेशन है, हमारे सदर मोहतरम हज़रत सैयद तनवीर हाशमी क़िबला साहब की सदारत में हम लोग मीटिंग किए और जो ग्रास रूट लेवल पे जो नाइब इमाम, मुअज़्ज़िन और इमाम साहब खरिये में ताल्लुक लेवल पे, छोटे गांव लेवल पे जो तकलीफ़ फेस कर रहे हैं, इनको हाईलाइट किया गया। तो WAKF BOARD वालों ने भी इसमें एक्सेप्ट किया कि लोग सब अभी प्रॉब्लम फेस कर लेकर आ रहे हैं, तो उनके भी हम लोग को स्कीम्स बताए कि बहुत सारे स्कीम्स हैं जिसके कई इमाम साहब, मुअज़्ज़िन जो फैसिलिटीज़ ले नहीं रही हैं, तो उन्होंने भी रिक्वेस्ट किया कि हमारे से आप कोऑर्डिनेट करेंगे तो इंशाअल्लाह ये ग्रास रूट लेवल तक हम ये पूरे फैसिलिटीज़ उन तक पहुंचाएंगे।